हेलो बच्चों, कैसे हो तुम सब? मैं तुम लोग का सुमोना मैम। आज हम लोग कैसे अ लिखते हैं वो सीखेंगे। तो फिर चलो शुरू करते हैं। आज हम लोग अ लिखना सीखेंगे, ठीक है? देखो, इस लाइन में अ लिखा हुआ है। इस लाइन में जैसे अ लिखा हुआ है, हम लोग इस लाइन में भी वैसे ही अ लिखेंगे, ठीक है? तो फिर चलो शुरू करते हैं। पहले हम लोग एक आधा गोल निकालेंगे, ठीक है? उसके बाद हम फिर से आधा गोल निकालेंगे और इसे जोड़कर और एक आधा गोल निकालेंगे, ठीक है? अब हम लोग एक आधा गोल निकालेंगे, फिर उसे जोड़कर और एक आधा गोल निकालेंगे और एक आड़ी रेखा। उसके बाद फिर से एक आधा गोल निकालेंगे, फिर उसे जोड़कर और एक आधा गोल, एक आड़ी रेखा, फिर एक खड़ी रेखा। अब हम लोग फिर से एक आधा गोल निकालेंगे, फिर उसे जोड़कर और एक आधा गोल, फिर आड़ी रेखा और एक खड़ी रेखा, फिर मात्रा दे देंगे। ये बन गया अ। फिर से लिखेंगे हम लोग, एक आधा गोल निकालेंगे, फिर उसे जोड़कर और एक आधा गोल, फिर एक आड़ी रेखा, उसे जोड़कर एक खड़ी रेखा और मात्रा दे देंगे। ये बन गया अ। अब हम लोग इस लाइन पे पूरा अ लिखेंगे। एक आधा गोल निकालेंगे, फिर उसे जोड़कर और एक आधा गोल, फिर एक आड़ी रेखा, उसे जोड़कर एक खड़ी रेखा, फिर मात्रा दे देंगे। ये बन गया अ। फिर ऐसे ही हम लोग लिखेंगे जैसे कि पहले लिखे थे। हम लोग ये वाला लाइन से शुरू करेंगे लिखना।
एक आधा गोल, फिर उसे जोड़कर और एक आधा गोल, एक आड़ी रेखा, फिर एक खड़ी रेखा और मात्रा। ये बन गया अ। फिर से एक आधा गोल, उसे जोड़कर और एक आधा गोल, एक आड़ी रेखा, उसके बाद एक खड़ी रेखा, फिर मात्रा अ। फिर से लिखेंगे हम लोग। अ। फिर से एक आधा गोल, उसे जोड़कर और एक आधा गोल, एक आड़ी रेखा, एक खड़ी रेखा और फिर मात्रा। ये बन गया अ। तो फिर आज हम लोग अ लिखना सीख गए। आप लोग घर में अ लिखना ज़रूर अभ्यास करना, ठीक है? आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय।